नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। शुरुआत करेंगे उत्तराखंड की खास खबरों की। आस्था का महापर्व कुंभ मेला हरिद्वार में magh purima से शुरू होगा, जो 27 अप्रैल तक चलेगा। इसे लेकर उत्तराखंड सरकार एक हफ्ते पहले अधिसूचना जारी करेगी। सचिव शहरी विकास शैलेश बगोली ने इसकी पुष्टि की है। इस दौरान उन्होंने बताया कि कुंभ मेले की तैयारियां अंतिम चरण में है। इस साल हरिद्वार में कुंभ का आयोजन होने जा रहा है। कुंभ को दिव्य और भव्य आयोजन के लिए सरकार ने पूरी तरीके से कमर कस ली है। हर स्तर पर तेजी से तैयारियां चल रही हैं। कोरोना वायरस संक्रमण के बीच कुंभ का आयोजन किसी चुनौती से कम नहीं है। ऐसे में पूरी तरीके से सतर्कता बरती जा रही है। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत खुद समय समय पर कुंभ को लेकर समीक्षा बैठक कर रहे हैं। बीते रोज उन्होंने कुंभ के बचे हुए कार्य को जल्द से जल्द पूरा करने के अधिकारियों को निर्देश भी दिए हैं। इसके साथ ही सीएम ने कार्यों की गुणवत्ता पर फोकस करने को भी कहा है। उन्होंने साफ किया है कि इसके लिए किसी भी तरीके की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। और वहीं उत्तराखंड कांग्रेस में यूं तो गुटबाजी चरम पर है, लेकिन पार्टी 2022 विधानसभा चुनाव की तैयारियों में लगातार जुटी हुई है। राज्य इकाई ने जिला प्रभारी और उपाध्यक्षों की जमीनी स्तर पर जुटने के लिए कहा है। इसी के चलते उत्तराखंड में होने वाले 2022 के विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने तैयारी तेज कर दी है। इसी के तहत कांग्रेस ने संगठनात्मक विस्तार किया है, जिसमें राज्य के जिले के प्रभारी बनाए गए हैं। साथ ही पूर्व विधायक नव प्रभात की अध्यक्षता में 13 सदस्यीय चार्जशीट कमेटी का गठन भी किया गया है। ये कमेटी सरकार की विफलताओं की चार्जशीट तैयार करेगी। कांग्रेस मुख्यालय देहरादून में प्रदेश उपाध्यक्ष SURYAKANT DHASAMANA ने बताया कि पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्षों को जिला का प्रभार आवंटित कर दिया गया है। जिला प्रभारियों को हर माह बैठक करने के लिए मजबूती के साथ ही आंदोलनात्मक कार्यक्रम किए जाने की जिम्मेदारी होगी। इस दौरान उन्होंने कहा है कि कांग्रेस 2022 का विधानसभा चुनाव पूरी मजबूती के साथ लड़ेगी। इस बीच उत्तराखंड कांग्रेस में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। वहीं पूर्व सीएम राज्य के बड़े नेता HARISH RAWAT इन दिनों अपनी ही पार्टी के नेताओं से आगामी विधानसभा चुनाव में चेहरे की घोषणा को लेकर भिड़ गए हैं। HARISH RAWAT का ट्वीट कर हमला पार्टी में उनके विरोधियों को परेशान कर रहा है। ऐसे में HARISH RAWAT पर प्रीतम गुट ने जोरदार हमला करते हुए हरीश को दिल्ली जाकर सीएम का चेहरा तय करवाने की सलाह दे दी है। महिलाओं को सम्मान दिलाने और सशक्तिकरण के लिए बीजेपी सदैव प्रयासरत है। बीजेपी महिला मोर्चा की कार्यरत भी समाज सेवा के क्षेत्र में अग्रिम पंक्ति पर काम कर रही हैं। हमें केंद्र और प्रदेश सरकार की योजनाओं को हर महिला तक पहुंचाना है। ये बातें भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष और उत्तराखंड प्रदेश सह प्रभारी REKHA VERMA ने कही है। महानगर महिला मोर्चा के साथ आयोजित बैठक में REKHA VERMA ने कहा है कि केंद्र व प्रदेश सरकार की ओर से महिला हित व महिला सशक्तिकरण की दिशा में कई महत्वाकांक्षी योजनाएं चलाई जा रही हैं। इसका लाभ सभी को मिले, इसके लिए महिला मोर्चा के कार्यकर्ताओं को घर घर पहुंचना होगा। उन्होंने भाजपा महिला मोर्चा की ओर से कोरोना काल में किए गए कार्यों की सराहना करते हुए कहा कि भाजपा महिला मोर्चा ने संकट की घड़ी में जरूरतमंदों को सहारा बनकर मिसाल पेश की है। उन्होंने मिशन 2022 के लिए जुटने का आह्वान भी किया।
देश में टीकाकरण अभियान शुरू होने के बाद क्षेत्रीय विधायक नवीन चंद्र दुमका ने कहा कि बहुत खुशी का दिन है। उन्होंने कहा है कि भारत में बनी कोविड वैक्सीन कोरोना के खिलाफ जंग में जीतने में संजीवनी का काम करेगी और भारत ने पहले भी कई खतरनाक बीमारियों के खिलाफ जंग जीती है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कुशल नेतृत्व में देश कोरोना के खिलाफ जंग जीतने के अंतिम दौर में पहुंच चुका है। इस दौरान उन्होंने ये भी कहा है कि देश में वैक्सीन टीकाकरण अभियान की शुरुआत हो गई है, जिसमें प्रदेश के कई हिस्सों में इसकी अच्छी शुरुआत हुई है और टीका भी लगा दिया गया है। स्वदेशी भारत बायोटेक द्वारा बनी यह कोरोना को मात देने वाली कोवैक्सीन पूरी तरीके से सुरक्षित भी है। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।